माता रानी का एक ऐसा मंदिर जहां जाने से पूरी होती है हर एक मनोकामना। कोरोना काल में भी यहां लगती थी भक्तों की भारी भीड़। माता का मस्तिष्क गिरने के कारण यहां का नाम पड़ा मनसा देवी। इस मंदिर से जुड़ी है कई अनूठी कहानियां जिनका है इतिहास में विशेष महत्व। भारत समेत विश्व में नवरात्रि के प्रारंभ से ही माता रानी की पूजा पाठ होना शुरू हो गई है। इसमें कोई नौ दिनों तक माता रानी के व्रत रख रहा है तो कोई पहला और नवरात्र के आखिरी दिन उपवास रखकर माता रानी को प्रसन्न करने का प्रयास कर रहा है। इसी बीच माता मनसा देवी की खूब चर्चा हो रही है। आज हम आपको इन्हीं मनसा देवी के बारे में बताने जा रहे हैं कि ये मनसा देवी मंदिर कहाँ पर है, इनका जन्म कैसे हुआ, इस मंदिर का निर्माण किसने कराया, इस मंदिर में क्या ऐसा चमत्कार होता है जिसे देखकर सुनकर हर कोई हैरान और चकित रह जाता है। दरअसल मां मनसा देवी का ये चमत्कारी मंदिर पंचकुला में स्थित है। ये माता मनसा देवी का मंदिर इक्यावन शक्तिपीठों में से एक महत्वपूर्ण पीठ है। अपने आप में ही इतिहास समेटे हुए प्राचीन मंदिर बेहद खास है, क्योंकि ये वही जगह है जहां माता का मस्तिष्क गिरा था और तब से ही इस मंदिर को मां मनसा देवी का मंदिर कहा जाने लगा। इस मंदिर को लेकर ऐसी अवधारणा है कि यहाँ आने वाले भक्तों की हर इच्छा पूरी होती है। तो वहीं अगर बात करें कि इस मंदिर का निर्माण कब और किसने कराया, इसको लेकर इतिहास के पन्नों से जानकारी मिलती है कि माता मनसा देवी के मंदिर का निर्माण मनी माजरा के महाराजा गोपाल सिंह ने साल 1811 और 1815 के बीच में करवाया था। इसको लेकर यह भी कहा जाता है कि यहाँ पर माता सती का मस्तिष्क गिरा था, जिसके बाद इस भव्य मंदिर का निर्माण करवाया गया। करीब 200 सालों से इस मंदिर में श्रद्धालु माता मनसा देवी के दरबार में माथा टेकने दूर दराज से आया करते हैं। मनसा देवी को दर्शन के बाद लोगों के कठिन से कठिन काम बनने लगते हैं। इस मंदिर की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि ये भी बताती है कि एक बार की बात है जब मनी माजरा के महाराजा गोपाल सिंह ने मनोकामना मांगी थी और फिर वो मनोकामना पूरी भी हो गई और मनोकामना पूरी होते ही मंदिर का निर्माण शुरू हो गया। महाराजा गोपाल सिंह के महल से लेकर माता मनसा देवी मंदिर तक एक गुफा भी थी, जिसके माध्यम से राजा रोज इस गुफा से होते हुए मंदिर पहुंचते थे और माता मनसा देवी की पूजा अर्चना करते थे। इस मंदिर में कई सालों से श्रद्धालु माथा टेकने के लिए आते हैं। पंचकुला माता मनसा देवी श्राइन बोर्ड द्वारा माता के दरबार में आने वाले श्रद्धालुओं के लिए विशेष प्रबंध भी किया जाता है ताकि भक्तों को किसी दिक्कत का सामना न करना पड़े। आपको जानकर हैरानी होगी कि जिस समय संपूर्ण विश्व में कोरोना का काल छाया हुआ था, लोग घर से बाहर निकलने में डरते थे, उस समय भी यहाँ पर भक्तों की भारी भीड़ देखने को मिला करती थी, जो माता से मन की बात कहने आया करती थी। इस मंदिर से जुड़ी हिंदू धर्म ग्रंथों की एक कथा ये भी कहती है कि भगवान शिव और माता पार्वती की छोटी पुत्री मनसा देवी को माना जाता है, जिनका जन्म मस्तक से हुआ था और इस कारण इनका नाम मनसा पड़ गया। महाभारत धर्म ग्रंथ के अनुसार मनसा देवी का वास्तविक नाम जरत्कारु है और इनके समान नाम वाले पति महर्षि जरत्कारु तथा पुत्र आस्तिक जी भी हैं। फिलहाल मनसा देवी का मंदिर देश समेत विदेश में खूब प्रसिद्ध है। यहाँ आए भक्तों की इच्छा पूरी होती है, इसलिए तो इस मंदिर में भक्तों की अच्छी खासी भीड़ देखी जाती है। आप मनसा देवी के मंदिर को लेकर क्या कहना चाहते हैं, इसको लेकर आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कर सकते हैं। Bureau report, PDN news.